मॉडर्न हिस्ट्री में हम आज एक कदम और आगे बढ़ेंगे। देखिए, आप सबको पता है कि कोरोना वायरस की एक समस्या चल रही है। इसकी वजह से आज का लेक्चर हमें घर से ही रिकॉर्ड करना पड़ेगा, क्योंकि काम नहीं रुक सकते। हम सबको आगे बढ़ना है। एक दिन हर विपता से हमें मुक्त होना है, हमें उससे बाहर आना है, हमें विजयी होना है। देखिए, सबसे बड़ी बात मैं आपको एक बात समझा दूं कि मनुष्य का सामर्थ्य सबसे बड़ा है, लेकिन मुख्य बात यहाँ पर यह है कि उस सामर्थ्य का ध्येय विश्वास है। यदि आपको अपने, अपने सामर्थ्य पर विश्वास है, यही ईश्वर है। यदि आपको अपने सामर्थ्य पर विश्वास नहीं, अंधविश्वास है, तो वहाँ फिर ईश्वर नहीं है। ईश्वर विश्वास में जन्म लेते हैं। यदि आप समर्थवान हैं, उसमें आपको विश्वास है, तो सामर्थ्य क्या होता है? सामर्थ्य है जो जन कल्याण के विषय में काम करे, जो किसी का आघात ना करे, जो किसी को नुकसान ना पहुंचाए और समूचे जगत को एक दिशा में कल्याण की ओर लेकर के चले, यही ईश्वर है। इसी ईश्वर को साक्षी मानते हुए हम अपना काम करते चले जाएंगे। आप भी ईमानदारी से घरों में बैठ करके पढ़ते रहें, क्योंकि ज़िंदगी की खासियत है ये कभी झुकती नहीं। सांसें रुक जाती हैं मगर ज़िंदगी कभी रुकती नहीं। चलिए हम मॉडर्न हिस्ट्री में एक कदम और आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट लेक्चर कम्युनलिज्म की ओर है। इसके पहले हमने कम्युनलिज्म के ऊपर आपको एक लेक्चर डिलीवर किया था और उस लेक्चर में हमने कंप्लीट हिस्ट्री ट्रेस की थी कम्युनलिज्म की, कि इसकी बिगनिंग कहाँ से होती है, ये किन किन कंपोनेंट्स के साथ आगे बढ़ता है, क्या डिफरेंस होता है कम्युनलिज्म और रिलीजियस सेंटिमेंट्स का। ये सारे हमने कम्युनलिज्म का एक फेज़ जब कवर किया था उसमें अच्छे से समझाया है। दूरदर्शकों से हमारा निवेदन है कि आप उसे एक बार पहले जाकर के सुन लें मॉडर्न हिस्ट्री की लेक्चर सीरीज़ में। आज हम कम्युनलिज्म के नेक्स्ट फेज़ में आए हैं। इसमें हम और बारीकियों से कम्युनलिज्म के सभी तत्वों को समझेंगे और हम ये देखेंगे कि किस तरह से सेकेंड वर्ल्ड वॉर तक कम्युनलिज्म में चेंजेस आए। आगे जा कर के इस पे एक थर्ड फेज़ और आएगा। तो कुल मिलाकर के इन तीन फेजेस में हमारा पूरा का पूरा कम्युनलिज्म का टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। और ध्यान रखें, जनरल स्टडीज़ के लिए आज के डेट में हमारी कंट्री और वर्ल्ड लेवल पर जितनी भी पॉलिटिकल, सोशल, कल्चरल डेवलपमेंट्स हैं उनके लिए इंटरव्यू सेक्शन और प्रीलिम्स के लिए ये टॉपिक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान से कवर करिए। चलिए शुरुआत करें। ठीक है, ठीक है, फ्रेम कवर ओके। देखिए आज सब कुछ हम खुद ही ऑपरेट कर रहे हैं, थोड़ी बहुत त्रुटियां रह सकती हैं, उसके लिए आप हमें क्षमा करें। आगे बढ़ें। देखिए कम्युनलिज्म, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है इसका इंट्रोडक्शन। कम्युनलिज्म के तहत जब हम इंट्रोडक्शन की बात करते हैं, क्या अर्थ है इसके इंट्रोडक्शन में? देखिए इंडिया जैसी डेवलपिंग कंट्री के लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि इंडिया किस तरह से अपने different social, cultural, economically back डाइवर्स सेक्शंस को एक साथ यूनाइटेड रखे। किसी भी डेवलपिंग कंट्री के लिए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है कि कैसे वो अपनी विविधताओं को, अपनी डाइवर्सिटी को एक साथ रखे, क्योंकि अगर डिविसिव फोर्सेस होंगी, अगर बंटवारे की नीति चलेगी हर मामले में, तो हर चीज़ को लेकर के आपस में एक द्वंद्व रहेगा। प्रतिस्पर्धा ऐसी नहीं रहेगी, कंपटीशन ऐसा नहीं रहेगा कि आप एक दूसरे को सपोर्ट करें और एक म्यूचुअल को एग्जिस्टेंस के तौर पर सोसाइटी ग्रो करे। कंपटीशन ऐसा होगा कि हर कोई एक दूसरे को पीछे की ओर ढकेलना चाहेगा और रिसोर्सेज को कैप्चर करना चाहेगा। ऐसे में एक डाइवर्स सोसाइटी में एक ही वर्ग का विकास हो सकता है और दूसरा वर्ग वांछित रह जाएगा, तो एक वांछित समाज, एक डिप्राइव्ड सोसाइटी का जन्म हो जाएगा। इसलिए किसी भी विकासशील देश के लिए, ख़ास तौर पर अगर वो बहुत डाइवर्स है, तो उसके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है कि उसके बहुत ही लिमिटेड रिसोर्सेज, उसकी low level of human resource development, उसकी low level of investment in the education, investment in the health sector, investment in the sanitation, investment in the employment generation, in situations के जैसे साथ साथ चलते चलते किसी तरह के कोई सिविल टर्मोइल्स ना क्रिएट हों, कम्युनल टर्मोइल्स ना क्रिएट हों, समाज एकजुटता से एक साथ रहे ताकि हम अपने विकास की ओर बढ़ें, ताकि तकनीक का समूचा विकास किया जा सके, उसे सभी मिलकर के इस्तेमाल किया जाए। लॉ एंड ऑर्डर की कंडीशन हमेशा बनी रहे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा एक विकासशील देश का, एक डेवलपिंग नेशन का law and order, defence, security, internal management में ना खर्च हो। Industry, transport, railway, power sector, energy sector, human resource development, इन चीज़ों में पैसा खर्च हो। तो देखिए, एक डेवलपिंग कंट्री की अपनी अलग प्रायोरिटीज़ होती हैं। उन प्रायोरिटीज़ में सबसे इंपॉर्टेंट होता है सोशल और इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिएट करना। सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर जिसमें कि हेल्थ एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, सैनिटेशन एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट है जिसमें आपको स्वच्छ जल उपलब्ध कराना ज़रूरी है, जिसमें आपके घर और आपके समाज की, आपके राज्य की जो स्वच्छता है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ताकि आप बीमारी मुक्त रहें। जिसमें एजुकेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है ताकि ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट हो। ये सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना बहुत बड़ा चैलेंज होता है क्योंकि ऑलरेडी उन गवर्नमेंट्स के पास पैसा कम होता है, क्योंकि revenue generation capacity in states में कम होती है क्योंकि ये डेवलपिंग होते हैं। इसके अलावा इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर वो खड़ा हो पा तभी आप एक सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर भी प्रोवाइड कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप वो सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं प्रोवाइड कर सकते। वो इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर किस फॉर्म में नज़र आता है आपको, वो बुनियादी ढांचा देना पड़ता है, जैसे हैवी इंडस्ट्रीज़ आपको क्रिएट करनी बहुत ज़रूरी है, जैसे आपको ट्रांसमिशन लाइंस, जैसे बड़े ट्रांसफार्मर, इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन और वो प्रोडक्शन आपको डिस्ट्रीब्यूट करनी है लोगों तक, फैक्ट्रियों तक वो पहुँचे। जैसे इंपॉर्टेंट है अच्छा रोल रे, रोड, रेल, वाटर नेटवर्क और एविएशन नेटवर्क इस्टेब्लिश करके देना।
जैसे ज़रूरी है माइनिंग सेगमेंट को आगे लेकर के जाना, ज़रूरी है स्किल डेवलपमेंट करना लोगों का। ये सारे ब्रिजेस, डैम, ये सारी कंस्ट्रक्शंस अगर डेवलपमेंट की तरफ बढ़ें तभी जा कर के आप एक पोटेंशियल जो इकोनॉमी का है, जो रिसोर्सेज का है और जो ह्यूमन का है वो रियलाइज़ कर सकते हैं। इसी से आपके कैपिटल फॉर्मेशन होता है, पूंजी का निर्माण होता है, लोगों को रोज़गार मिलता है तो वो कमाते हैं, उसका कमाने की वजह से पैसा जमा करते हैं, वही पैसा आगे फिर आप सेविंग में रखते हैं तो वही सेविंग्स जो हैं वो फाइनली कैपिटल फॉर्मेशन का रूप ले लेती हैं और वो लोन के तौर पर उद्योग जगत को और बाकी सभी वर्गों को उपलब्ध होता है कि वो विकास कर सकें, निवेश कर सकें। इस तरह से फिर एक विकास का पहिया चल पड़ता है और ऐसे में अच्छी फैसिलिटीज सप्लाई करने के लिए अच्छे हॉस्पिटल, अच्छे स्कूल, अच्छे कॉलेजेस, अच्छे म्यूनसिपल कमेटी, कमीशंस और अच्छे वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम्स इस्टेब्लिश होते हैं। लेकिन इसमें पूरी तरह से आघात लग सकता है। उदाहरण आपके सामने है, आपको आप कोई भी राज्य उठा ले, शुरू से लेकर के अब तक, अभी भारत ने कुछ दिनों का लॉकडाउन देखा। अब आप देखें कल से एक जनता कर्फ्यू और उसके बाद आज का लॉकडाउन, एक हाहाकार सा मचा हुआ है। उद्योग धंधे, छात्र, सभी वर्ग अपने आप में चिंतित हैं, परेशान हैं कि कैसे काम चलेगा। दिहाड़ीदार आदमी परेशान है। ऐसे में आप इमेजिन करके देखिए पिछले सत्तर साल से जम्मू कश्मीर इसी दंश को भुगत रहा है। कारण देखिए कोई भी हो, वहाँ पर पॉलिटिकल रीजंस हो, मिलिटेंसी का रीज़न हो, यूथ को रोज़गार ना मिलने का रीज़न हो, कारण कोई भी हो, लेकिन एक चीज़ तो नोटिस करिए कि बंद वहाँ के कल्चर का ही एक हिस्सा बना दिया गया है। हर आए दिन बंद है, हर आए दिन वहाँ पर कर्फ्यू है, हर आए दिन एक सौ चौवालीस है, कई तरह के लॉकडाउन है। तो इस टर्मोइल की वजह से आप नोटिस करिए वहाँ का विकास नहीं, वहाँ पर उद्योग धंधे नहीं है, वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर की परिस्थितियाँ नहीं हो पाई और वहाँ पर इसी वजह से यूथ की डेवलपमेंट नहीं हो पाई, जिस वजह से वो और केओस में चला जाता रहा। इसी तरह से उत्तर पूर्व राज्यों की बात करें, वहाँ पर मिलिटेंसी आपको लंबे समय तक नज़र आती रही। तो ये जो डिस्टर्बेंसेस क्रिएट होती हैं, चाहे वो Communalism की फॉर्म में नज़र आ रही हैं, चाहे फिर वो किसी तरह का <laughs> नक्सलवाद है, चाहे किसी तरह का मिलिटेंसी किसी और फॉर्म में है, ये एक डेवलपिंग कंट्री के सामने बहुत बड़े चैलेंज होते हैं, उसे विकास नहीं करने देते। इसी तरह का चैलेंज भारत के सामने भी है Communalism का, आज जो लंबे समय से था, और ऐसे में उस Communalism के चैलेंज को टारगेट करना ही ये इंपॉर्टेंट था कि आप अपनी डाइवर्स सोसाइटी के अंदर एक यूनिटी बना करके रख सकें। लेकिन हमेशा से ही मैं आज़ादी के पहले की बात यहाँ पर करता हूँ कि कई सारे फैक्टर्स रहे, कई सारे डिफरेंट सर्कमस्टेंसेस रहे, कई तरह की गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ रही। इन पॉलिसीज़ और इन सर्कमस्टांसेस की जो अलग-अलग फोर्सेस हैं, इनका एक प्रोडक्ट निकल करके आया कि आप Communalism से पार नहीं पा पाए, आप उसे रोक नहीं पाए। और वो हमें नज़र आ रहा है कि कई चीज़ें रहीं, जैसे the peculiarity of socio economic development in the nineteen century. जब मैं यहाँ पर नाइनटीन सेंचुरी का जिक्र कर रहा हूँ तो मतलब ये है कि मैं लगभग 1800 से 1900 के बीच की बात कर रहा हूँ। इस दौरान ही आपको पता होना चाहिए 1857 का रिवॉल्ट भी हुआ। इस पॉइंट को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन मैंने यहाँ पर ये पांच पॉइंट इसलिए लिखे हैं कि जब आप Communalism के ऊपर चर्चा करें तो आपको ये पता रहे कि भाई ये पांच मुख्य चीज़ें हैं जिसके वजह से हम Communalism को टैकल नहीं कर पाए और हमारा, हमारे देश में Communalism का एक बीज ऐसा बोया जा चुका जो आज दिन तक देश के विकास में, देश की सार्व सहिष्णुता में, टॉलरेंस में, सार्वभौमिकता में कई तरह के सेंध लगा चुका है और देश को एक नुकसान की ओर ले जा रहा है। ऐसे में the peculiarity of socio economic development in the nineteen century का मतलब यहाँ पर यही है कि जो सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुई है नाइनटीन सेंचुरी में, जैसे कि सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स के तौर पर आपने कई तरह के समाज वहाँ पर देखे, आर्य समाज आपने देखा, ब्रह्म सभा, ब्रह्म समाज आपने देखा, रामकृष्ण मिशन आपने देखा, इसी तरह से आपने अलीगढ़ मूवमेंट के तौर पर अलीगढ़ मूवमेंट देखी आपने, इसी तरह से देवबंद स्कूल की मूवमेंट आपने देखी। ये सारी मूवमेंट्स एक तरह से सामाजिक धार्मिक उत्थान का ये दौर था, सोशल रिलीजियस रिफॉर्म का एक समय था। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसी समय में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह हुए और अंग्रेज़ों ने उसके बाद मुस्लिम्स को डिसएडवांटेज में रख करके हिंदूज़ को पहले 1875 1880 तक प्रिविलेजेस देने शुरू किए। एक पॉलिसी ऑफ काउंटर पॉइज चलाई, अभी आपको समझ आ जाएगा। हिंदू ज़्यादा तेज़ी से अडेप्ट हो गए, एजुकेशन ले गए, प्रोफेशंस में इंडक्ट हो गए और ब्रिटिशर्स के मॉडर्न सेटअप का बेनिफिट लेकर के जल्दी चले गए, जबकि मुस्लिम्स ज़्यादा रिएक्शनरी रहे, वो इन चीज़ों का बेनिफिट नहीं ले पाए। इस तरह की ये पिक्यूलियर सोशल इकोनॉमिक कंडीशंस जो एग्जिस्ट कर रही थी नाइनटीन सेंचुरी में, ये इस बात के लिए ज़िम्मेदार हैं कि देश में कम्युनलिज्म पनपा। इनके ऊपर हम विस्तार से भी चर्चा करेंगे। अगला इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है the impact of colonial rule. एक तो अपने आप में कॉलोनियल रूल का एक इम्पैक्ट है। कॉलोनियल रूल भारत में आया, आने के बाद भारत में जो सत्ताधारी हैं, जिसमें से मेजोरली मुस्लिम सेगमेंट है, उनको उन सत्ताओं से अपदस्थ कर दिया, यानी कि उतार करके ख़त्म कर दिया, साइड कर दिया, किनारे कर दिया। इसके अलावा उनकी इकोनॉमिक पॉलिसीज़ जिसके तहत उन्होंने बड़े पैमाने पर भारतीय हैंडीक्राफ्ट को ख़त्म कर दिया, रूरल इंडस्ट्री को उन्होंने नुकसान पहुंचाया, फार्मिंग क्लास को उन्होंने भुखमरी की तरफ ढकेला, विकास का कोई कार्य नहीं किया और फूड ग्रेन को रिप्लेस कर दिया कमर्शियल क्रॉप से। उस कमर्शियल क्रॉप का बेनिफिट रियल एस्टेट होल्डर को मिला, यानी कि यूरोपियन प्लांटर को, जबकि उसका लाभ सीधे सीधे भारतीय किसान को होना चाहिए था, वो नहीं मिल पाया। One way free trade policy के तहत भारतीय उद्योग धंधे खत्म कर दिए। ब्रिटेन से आने वाले गुड्स पर इंडिया में कोई इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगती थी, लेकिन इंडियन गुड्स जब ब्रिटेन जाते थे उन पर हैवी इंपोर्ट ड्यूटी लगती थी। इस तरह से जितनी भी नीतियाँ उन्होंने बनाई, चाहे हमारे लोगों को हायर लेवल सर्विसेज में, सिविल सर्विसेज में नहीं जाने देना, कोवेनेंटेड सर्विसेज यूरोपियंस के लिए रिजर्व रखना, इंडियंस को सिर्फ अनकोवेनेंटेड सर्विसेज तक सीमित रखना, कमीशन रैंक्स नहीं प्रोवाइड करनी इंडियंस को आर्मी के भीतर, कोई भी डेमोक्रेटिक प्रोसेस नहीं आजमाना, यानी कि ब्रिटेन की पार्लियामेंट से बने हुए एक्ट, उन एक्ट का पालन कंपनी करती रही और भारतीयों का एक्सप्लॉयटेशन करती रही। इकोनॉमिक ड्रेन की पॉलिसी जिसके तहत बड़े पैमाने पर होम चार्जेस के नाम पर, मिलिट्री एक्सपीडिशंस के नाम पर, अपने एम्प्लॉयज़ की सैलरीज और बाद में पेंशन्स के नाम पर भारत में, भारत से रेवेन्यू जनरेट करके उस रेवेन्यू के दम पर चाइना से प्रोडक्ट परचेज करना और ब्रिटेन भेजना, इस तरह की सभी नीतियों, भारत में रेलवे लाना, उस रेलवे को अश्योर्ड इनकम अश्योर करना, जबकि पता था कि शुरुआती 40-50 साल में रेलवे मुनाफा नहीं कमाएगी, नुकसान में रहेगी, ऐसे में उसे इंडियन एक्सचेकर यानी कि इंडियन ट्रेजरी से फिक्स्ड रिटर्न्स प्रॉमिस करना, जिसके तहत भारतीय खजानों को बड़े लेवल पर नुकसान होना, ब्रिटिश और यूरोपियन कंपनीज़ के पैसे का भारत में निवेश करना, जिस निवेश पर अश्योर्ड रिटर्न्स प्रॉमिस करने, जबकि शुरुआती समय में अगर कोई प्राइवेट प्लेयर ये पैसा अश्योर्ड रिटर्न की प्रॉमिस के बिना लगाता तो उसे शुरुआत में ये नुकसान भी भुगतने पड़ते, लेकिन भारतीय एक्सचेकर की जेब से पैसा निकाल करके वो पैसा उनको दिया गया। इस तरह की जितनी भी पॉलिसीज़ अंग्रेज़ों ने भारत में अपनाई, उन पॉलिसीज़ का सीधा नतीजा ये निकल करके आया कि इसका एक एंड रिजल्ट Communalism में भी नज़र आया। अभी आपको समझ आएगा, मैं आपको समझाऊंगा। रूल ऑफ कॉलोनियल पॉलिसीज़, एक तो इम्पैक्ट है कॉलोनियल रूल है, उसका एक नेचुरल इम्पैक्ट ही है, कहीं पर भी ये कॉलोनियल रूल होगा इसका एक नेचुरल इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेगा। लेकिन इसके अलावा ये जो कॉलोनियल पॉलिसीज़ हैं, जिस कॉलोनियल पॉलिसीज़ में आपने डेलिबरेटली हमेशा से पॉलिसी ऑफ काउंटर पॉइज यूज़ किया। एक समय में आपने 1791-93 के अराउंड ज़मींदारी कानून ला करके ज़मींदार के खिलाफ किसान को कर दिया। दूसरा आपने कानून, आपने नियम बनाए जिसके तहत आपने प्रिंसली स्टेट्स को आम जनमानस के खिलाफ कर दिया, यानी कि वो लोग जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कर रहे थे और दूसरी तरफ ज़मींदार सेक्शन, दूसरी तरफ प्रिंसली स्टेट्स, एक तरफ आपने पढ़े लिखों को अनपढ़ के खिलाफ कर दिया। इस तरह से आपने एक तरफ से आपने रेवोल्यूशनरीज जो क्रांति करना चाहते हैं उनके खिलाफ कांग्रेस को खड़ा कर दिया, यानी कि मॉडरेट्स को, दिल्ली पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ को। आपने हमेशा अगड़े के खिलाफ पिछड़े को किया, आपने पढ़े लिखे के खिलाफ अनपढ़ को किया, आपने रैयत के खिलाफ राजा को किया, ज़मींदार को किया, आपने क्रांतिकारियों के खिलाफ उन कॉन्स्टिट्यूशनल संवैधानिक संस्थाओं को कर दिया जो संवैधानिक तरीके से आपसे आज़ादी चाहते हैं। इस तरह की पॉलिसी ऑफ काउंटर पॉइज आपने हमेशा इस्तेमाल की, जिनका भी एक नतीजा ये निकल करके आया कि भारत में Communalism पनपा। ये एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। Weakness of the anti communalist national forces, ठीक है कि ये चीज़ें एग्जिस्टेंस में थी। पहला कारण था सोशियो इकोनॉमिक पेक्युलरिटी कंडीशन थी, दूसरा कारण है कि इम्पैक्ट था कॉलोनियल, कॉलोनियल रूल का, तीसरा कारण है कि कॉलोनियल पॉलिसीज थी। ये फिर भी कंटेन हो जाती अगर हमारी कंट्री में एक स्ट्रॉन्ग नेशनलिस्ट फोर्स होती, लेकिन हमारे देश में भी ये कमी रह गई कि anti communal strong nationalist forces का विकास नहीं हो पाया। कांग्रेस 1885 में जाकर के खड़ी हुई और उसके बाद कांग्रेस शुरुआती दौर में अपने स्ट्रक्चर से ही जूझती रही, उसके ऊपर टैग लगे कि ये एक माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी को रिप्रेजेंट करती है। लॉर्ड डफरिन ने उसके ऊपर ये आरोप लगाए थे। कांग्रेस पर आरोप लगा कि ये सारस्वत ब्राह्मणों की कॉन्स्पिरेसी है, यानी कि ये ब्राह्मण डोमिनेटिंग है। कांग्रेस के अंदर ही आपको कई फैक्शन नज़र आते हैं, जैसे कि नरम दल मॉडरेट्स और गरम दल एक्सट्रीमिस्ट, और 1907 में इनका हुआ विभाजन। फिर कांग्रेस की कमियां रह गईं जिसके तहत उन्होंने मुस्लिम लीग को, की मांगों को स्वीकार किया और सेपरेट इलेक्टोरेट को एक्सेप्ट किया जो कि अंग्रेजों के द्वारा मुसलमानों को दिया गया था, और ये Communalism का एक इंपॉर्टेंट बीज माना जाता है। इस तरह से एक स्ट्रॉन्ग नेशनल फोर्स भी नहीं क्रिएट हो पाई जो इस Communalism को काट पाती। यहाँ पर हम भी चूके हैं, इस पर भी हमें चर्चा करनी ज़रूरी है। Active role played by the communal forces, ये बहुत इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है। आप देखेंगे तो 1906 में Indian Muslim League communal forces बहुत स्ट्रांग हो गई। 1906 में इंडियन मुस्लिम लीग का जन्म हुआ और वो प्रो गवर्नमेंट थी, एंटी कांग्रेस थी और एंटी नेशनल नेशनलिस्ट मूवमेंट भी थी। ना तो वो नेशनल मूवमेंट में पार्ट लेती थी, ना वो कांग्रेस का समर्थन करती थी और वो सरकार के समर्थन में थी। सरकार माने कि अंग्रेज़ों के समर्थन में थी। इसी तरह से 1915 में ऑल इंडिया हिंदू महासभा की शुरुआत हुई और ऑल इंडिया हिंदू महासभा भी अपने अंदर एक स्ट्रॉन्ग रिवाइवलिस्ट टेंडेंसी लेकर के आई हिंदू रिलीजन को रिवाइवल करने के नाम पर। तो ये भी एक ऑर्थोडॉक्स प्योरिटन कैरेक्टर अचीव कर गई जिसके तहत हिंदू मुस्लिम डिवाइड भारत में बहुत प्रोमिनेंटली उभर करके आया। तो एक तरफ मुस्लिम लीग, एक तरफ हिंदू महासभा, ये दोनों ने अपने अपने लेवल पर कम्युनल टेंडेंसीज को और कंसोलिडेट करने का रोल प्ले किया। इस तरह से इन पांच कारणों का, इन सर्कमस्टांसेस का, इन फैक्टर्स का एक ऐसा कॉम्बिनेशन सा बना भारत भर में कि आपको कम्युनलिज्म देखने को मिला। और वो कम्युनलिज्म वन बाय वन अब मैं आपको समझाते चला जाऊंगा, लेकिन ये पांचों आपको कभी नहीं भूलने कि एक कारण था 19वीं शताब्दी की हमारी कुछ विचित्र परिस्थितियां सोशल, सामाजिक, आर्थिक तौर पर, सोशो इकोनॉमिक पेकुलर कंडीशन। दूसरा है कॉलोनियल समाज की का प्रभाव, impact of the colonial rule. तीसरा है पॉलिसीज़ जो लाए अंग्रेज, उनका जो रोल है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहा। फिर हमारे देश में कोई ऐसी नेशनल फोर्स नहीं डेवलप हो पाई जो एंटी कम्युनल थॉट्स को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर पाए और एंटी कम्युनलिज्म के खिलाफ खड़ी हो पाए। और अगला कम्युनल विंग्स का बहुत एक्टिवेट होकर के काम करना, जैसे मुस्लिम लीग और हिंदू महासभा। ऐसे में अब हम समझते हैं सही मायने में कि what is communalism. Communalism के कंसेप्ट को अब हमें समझना जरूरी है। रुकिए, चलिए कम्युनलिज्म के विषय में अब चीज़ों को समझते हैं। देखिए, कम्युनलिज्म को लेकर के एक बहुत स्ट्रॉन्ग एस्पेक्ट ये रहता है, जो लोग कम्युनलिज्म के थॉट को आगे प्रमोट करते हैं उनका मानना ये रहता है कि वो आपको आइडेंटिफाई करते हैं रिलीजन के साथ। देखिए, एक चीज़ बात आप मान करके चलिएगा कि जो एक ह्यूमन होता है उसकी कई आइडेंटिटीज़ होती हैं, कई आइडेंटिफिकेशन होती हैं। जैसे आपकी आइडेंटिफिकेशन आपके जेंडर से भी होती है, मेल फीमेल। आपकी आइडेंटिटी आइडेंटिफिकेशन आपके ऑक्यूपेशन से भी होती है कि आप क्या ऑक्यूपेशन करते हैं। आपकी आइडेंटिफिकेशन आपकी रीजन से भी होती है, आप पंजाबी हैं, आप बंगाली हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट है। आपकी आइडेंटिफिकेशन आपकी एथनिसिटी से होती है कि भाई आप एशियन हैं, अफ्रीकन हैं, यूरोपियन हैं, अमेरिकन हैं, आप हिंदी भाषी हैं कि आप बंगला भाषी हैं कि आप पंजाबी बोलने वाले हैं। आपके कल्चर से होती है। आपकी आइडेंटिफिकेशन आपके क्लास से होती है कि भाई भाई आप हाई क्लास हैं, लो क्लास हैं। आपकी आइडेंटिफिकेशन आपकी कास्ट से भी होती है और आपकी आइडेंटिफिकेशन रिलीजन से भी होती है। आप मल्टीफेसेटेड होते हैं कि ह्यूमन मल्टीफेसेटेड होता है, इसमें आइडेंटिटी के कई बेसिस हैं। लेकिन जो कम्युनलिस्ट रहेंगे उनका ये पर्पस रहेगा कि वो always it is a case कि आप इम्पोज कर रहे हैं रिलीजन बेस्ड आइडेंटिटी को अदर आइडेंटिटीज पे। So it is the exaggeration of the role of religious identity on the other ideologies, uh, sorry, other identities, और it is the case of the imposition of the religious identity on the other identities. उनके मुताबिक ये होता है कि कोई और अदर आइडेंटिटी एग्जिस्ट नहीं करती है। अगर कोई आइडेंटिटी एग्जिस्ट करती है तो वो सिर्फ रिलीजन बेस्ड आइडेंटिटी एग्जिस्ट करती है। ऐसे में वो फिर ये मानते हैं कि हर इम्पॉर्टेंट आपका जो political, economic, cultural, social इंटरेस्ट है वो कहीं ना कहीं सेंटर्ड है आपके रिलीजन पे। तो वो ये मानते हैं कि जो रिलीजन, उनका ये नोशन रहता है कि आपके सारी रुचियाँ, आपकी सारे विकास के कार्य, आपके हर तरह के संबंध, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, राजनीतिक, पूर्णतः टिके हुए हैं कम्युनलिज्म के ऊपर। कम्युनलिज्म ही इसे तय करता है। तो यह, ये लोग यह मानते हैं कि कम्युनलिज्म समाज का आधार है, it is the basis of the society. अब जब communalism basis of the society है तो मतलब वो ये कह रहे हैं कि religion is the basis of society. अब जब धर्म ही समाज का आधार है तो फिर इसी के आधार पर समाज बटेगा भी। देखो सम, समझो एक बात को, सपोज कीजिए हम यहाँ पर दस लोग हैं और यहाँ पर एक समाज है, तो वो ये कह रहे हैं कि religion is the basis of the society. तो मतलब इसमें से मान लीजिए छः लोगों का एक धर्म है, तो उनका उस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पर एक होकर के अपना एक कम्युनिटी बना लेना, अपना एक समाज बना लेना, किस आधार पर बनाया? धर्म के आधार पर। तो वो छः इसी मामले में जुड़े भी आपस से, बट वो छः बाकी चार से अलग भी तो हो गए, विभाजित भी तो हो गए। देखिए पहले वो हो सकता है कि पंजाबी भाषा के आधार पर दस के दस थे, आप एक जगह पर गए, एक प्लेग्राउंड में आपने दस लोगों को देखा और आपने वहाँ पर बोला कि दस पंजाबी खड़े थे, क्योंकि पंजाबी भाषा के आधार पर वो दसों एक थे तो यूनिटी थी। तो उनका समाज क्या था? पंजाबी समाज, या बंगाली हो सकते थे या हिंदू हो, हिंदी हो सकते थे। ऐसे में अब मान लीजिए कि अगर हमने ये मान लिया कि समाज का आधार धर्म है, तो अब वहाँ पर जाएंगे आप तो ये होगा कि वो बोल तो पंजाबी रहे हैं, लेकिन आपने वो एथनिक आइडेंटिटी को तो ख़त्म ही कर दिया। आपने आप उनसे जाकर पूछा धर्म किस किस का इस्लाम है भाई बताओ, धर्म किस किस का हिंदू है भाई बताओ। छः लोगों ने बताया कि भाई मेरा धर्म तो इस्लाम है, चार लोगों ने बताया मेरा धर्म हिंदू है। तो आपने बोला कि भाई ये जो समाज है इसका जो ध्येय है, इसका जो आधार है वो धर्म है। ऐसे में धर्म के आधार पर तुम छः का एक समाज है और फिर बाकी जो चार खड़े हो तुमसे अलग है। तो डिवीजन का भी बेसिस यही है, यूनिटी का भी बेसिस यही है। तो सोसाइटी का बेसिस रिलीजन है, उनका मानना ये। चार अलग कर दिए हिंदू हो गए, छः अलग हो गए मुस्लिम हो गए। इस तरह से ये सोसाइटी का बेसिस रिलीजन को मान करके चलते हैं और ये होती है एक कम्युनलिस्ट की टेंडेंसी। ऐसे में कुछ चीज़ें उभर करके आती हैं, अब मैं उसको समझाता हूँ। देखिए हमारी इंडिया में दो पर्टिकुलर ट्रेंड पाए गए हैं कम्युनलिज्म को लेकर के। पहला ट्रेंड ये पाया गया है हिंदू मुस्लिम। देखिए क्या है ये ट्रेंड का मतलब? ये ट्रेंड ये है कि आज़ादी से पहले क्योंकि सोसाइटी, इकोनॉमी, पॉलिटी, कल्चर, इनके नाम पर होता ये था कि अब पहले से एक भारत में जो एक समाज है मेजोरली आप मान करके चलिए वो एक तरह का हिंदू समाज एग्जिस्ट कर रहा है। ऐसे में मुस्लिम्स की एंट्री होती है। देखिए अगर हम अलग अदर चीज़ों को देखें तो जैसे बुद्धिज़्म है, जैसे जैनिज़्म है, वो एक तरह से जिस समय में शुरू हुआ बीसी पीरियड में, वो हिंदुइज़्म का एक रिफॉर्म फेज था।
ऐसे में जब अगर हम सिखिज़म की बात करें तो सिखिज़म जब एडी पीरियड में शुरू हुआ, वो भी एक तरह का हिंदुइज़्म का एक रिफॉर्म वर्जन था। तो बुद्धिज़्म है, जैनिज़्म है, हिंदुइज़्म है, सिखिज़्म है, ये एक रिफॉर्म वर्जन के तौर पर हुए। तो क्रिश्चियनिटी तो प्रॉपरली आया ही यूरोपियंस के साथ, उसके पहले ट्रेड एंड कॉमर्स के वाया आया, लेकिन एक डोमिनेटिंग पॉलिटिकल फोर्स के तौर पर वो आया जब यूरोपियंस आए। तो ऐसे में अब एक ओवर बाय एंड लार्ज एक हिंदू समाज एग्जिस्ट कर रहा है यहाँ पर भारत में। ऐसे में एक पॉलिटिकल पावर के तौर पर एंटर होते हैं मुस्लिम्स। अब एक हिंदू समाज ग्रामीण क्षेत्र में सांस्कृतिक तौर पर, कल्चरल सोशल फोर्स के तौर पर बहुत स्ट्रांगली एग्जिस्ट कर रहा है। ऐसे में एक पॉलिटिकल फोर्स के तौर पर एक एथनिक बैकग्राउंड के लोग आए हैं एक धर्म के साथ, और वो हो गए यहाँ पर मुस्लिम। अब वो जब यहाँ पर भारत में आए हैं एक मुस्लिम धर्म के साथ, तो मेनली ये माना गया है कि सोशल, कल्चरल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक अगर कन्फ्लिक्ट किन के बीच में हुए हैं तो मेनली हिंदू मुस्लिम के बीच में ही हुए हैं प्री इंडिपेंडेंस। ऐसे में हमारे देश में कम्युनलिज्म को हमेशा हिंदू मुस्लिम विवाद से जोड़ के देखा गया है। इसकी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड समझ आ गई आपको, जबकि यह सत्य नहीं है। कम्युनलिज्म केवल हिंदू मुस्लिम तक सीमित नहीं है, कम्युनलिज्म हिंदू सिख के बीच भी हो सकता है, कम्युनलिज्म हिंदू क्रिश्चियन के बीच भी हो सकता है, कम्युनलिज्म क्रिश्चियन सिख के बीच भी हो सकता है, क्रिश्चियन और इस्लाम के बीच में हो सकता है, क्रिश्चियन इस्लाम और सिखों के बीच में हो सकता है। पंजाब में ये हुआ भी है, ये मैं आपको बता देना चाहता हूँ। तो ये जो सारी वहाबी मूवमेंट के समय में बहुत स्ट्रांगली, ये भी उन्नीस नाइनटीन सेंचुरी का ही एक एस्पेक्ट है, वहाबी मूवमेंट के समय में बहुत स्ट्रांगली पंजाब में सिख और इस्लाम, सिख और मुस्लिम्स को लेकर के भी कम्युनलिज्म हुआ है। तो जो एक बाय एंड लार्ज परसेप्शन आपके दिमाग में जब भी आएगा ना, आप एक चीज़ दो सोचेंगे कि जब भी आपसे कहा जाएगा कम्युनलिज्म, कम्युनल दंगे हो गए, कम्युनलिज्म हो गए, धर्म के आधार पर दंगे करा दिए गए, धर्म के आधार पर बांट दिया गया, इसको जब भी आप सुनेंगे तो आपके दिमाग में यही आएगा। आप अगली लाइन ये क्या होंगे, हिंदू मुस्लिम दंगे हो गए, कम्युनलिज्म के दंगे हो गए, तो आपसे क्या कहेंगे, हिंदू मुस्लिम दंगे हो गए। ये एक हमारा प्री इंडिपेंडेंस है, ये एक नोशन ये बना हुआ है, जबकि ये इन रियलिटी पूरी तरह करेक्ट नहीं है। अगला इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आता है पिच इंक्रीज्ड। देखिए जो कम्युनलिज्म है इसकी जो पिच है, पिच मतलब क्या रहता है कि जब आप बॉलिंग करते हैं, आप देखिए आप किस तरह से क्या लाइन लेंथ कहाँ पर आपने ठप्पा दिलाया डलाया है और कैसे वो जंप लेकर गए, इंटेंसिटी क्या रही है उसकी, स्पीड क्या रखी है आपने, ये सारी चीज़ें पिच हैं। आपने साउंड कैसे निकाला, आपने कैसे उसे पिच किया है। तो जो पिच रही है, यानी कि जिस तरह से आपने कम्युनलिज्म को एग्जीक्यूट किया है, ये जितना इंटेंस रहा है, ये सदा एक जैसा नहीं रहता, ये वेरिएबल रहती है इसकी पिच, और इसकी पिच हमेशा इंक्रीज़ होती है और हुई है भारत में जैसे जैसे हमारे देश में पॉलिटिकल पॉलिटिकली अवेयर हुए हैं हम हम तेज़ी से जब से जैसे आज़ादी की ओर बढ़े हैं और जैसे जैसे नेशनल मूवमेंट स्ट्रेंथन हुई है। तो ये एक यूनिक ट्रेंड है, जैसे जैसे आप पॉलिटिकली अवेकंड हुए, जैसे जैसे आप आज़ादी की ओर बढ़े और जैसे जैसे आप नेशनल स्ट्रगल में प्रोसीड हुए हैं फर्दर स्टेजेस में, कम्युनलिज्म भी पैरेलली डायरेक्टली प्रोपोर्शनल उतनी ही तेज़ी से बढ़ा है। ये बात आप याद रखिए। जब आप पॉलिटिकली डॉर्मेंट थे, अब अवेकंड नहीं थे, अवेयर्ड नहीं थे, फ्रीडम स्ट्रगल वीक थी और आप आज़ादी से बहुत कोसों दूर थे, तब कम्युनलिज्म भी उतना ही डॉर्मेंट था, उतना ही वीक था और उतना ही दूर था। जैसे जैसे ये बढ़ रहे हैं साइमल्टेनियसली ही ये भी तेज़ी से बढ़ रहा है। और आप देखें डेवलपमेंट आपको नज़र आती होगी 1905 का स्वदेशी मूवमेंट, जिसमें बंगाल के विभाजन के खिलाफ एक राष्ट्रीय चेतना जगी, साइमल्टेनियसली उतना ही स्ट्रॉन्ग कम्युनलिज्म का भी जन्म हुआ, मुस्लिम लीग। आगे बढ़ते हैं हम तेजी से, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट 1920-21 और 1922 से 1927 पूरा भारत जला है कम्युनलिज्म के तहत। आगे बढ़ते हैं 1935 के बाद 1937 के चुनाव और उसके बाद 1940 में लाहौर सेशन में मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा टू नेशन थ्योरी का रेजोल्यूशन पास कर देना। और आगे चलते हैं, सबसे बड़ा इवेंट उन्नीस सौ सैंतालीस भारत की आज़ादी और भारत पाकिस्तान के टुकड़े। तो ये जैसे ये प्रोसीड हुई हैं, ये भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तेज़ी से इंटेंस हुआ है, प्रोसीड हुआ है। तो मतलब इसका ये है कि कम्युनलिज्म कहीं ना कहीं रिजेंबल हो रहा है फ्रीडम स्ट्रगल के साथ, कम्युनलिज्म कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है बड़ी स्ट्रांगली किसके साथ, नेशनल स्ट्रगल, इंडिपेंडेंस की अचीवमेंट, पॉलिटिकल अवेकनिंग के साथ। जितना वो प्रोपोर्शन में ग्रो हो रहे हैं, ये भी ग्रो हो रहा है। ये एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। अब इसको समझते हैं कुछ एस्पेक्ट, इसके कुछ तथ्य रहते हैं, कुछ तरीके रहते हैं। क्या तरीके रहते हैं? कम्युनलिज्म की थॉट को इस तरह से स्ट्रॉन्ग किया जाता है, इस तरह से कंसोलिडेट किया जाता है। कैसे किया जाता है? सबसे एस्पेक्ट तीन चीज़ें मैंने लिख दी हैं, interest same, interest different, interest antagonist and conflicting. क्या मतलब है मैं समझाता हूँ। कम्युनलिस्ट का मानना ये रहता है कि जो लोग भी सेम रिलीजन के मेंबर हैं, एक सेम धर्म से आने वाले जितने भी सदस्य हैं, the member of same religion, उन सभी के social, political, cultural, economic interest same होंगे। जैसे वो ये जस्टिफाई करना चाहते हैं कि अगर आप सेम धर्म से हैं, मतलब हिंदू हैं या मुस्लिम हैं, तो अब वहाँ पर ये फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप ज़मींदार हैं और वो सिर्फ आपके खेतों पे काम करने वाला किसान और दिहाड़ीदार। वो ये कह रहे हैं कि irrespective of your class, irrespective of your caste, your language, your economic status, your intellect, your knowledge, your position in the society, your interest are same because you both are belonging to the same religion. ये वो कहते हैं, जबकि ये बिल्कुल मिथ है, ये रियलिटी नहीं है। क्योंकि अगर एक ज़मींदार है और एक किसान है, दोनों के इंटरेस्ट टोटली डिफरेंट हैं, क्योंकि ज़मींदार को कॉलोनियल पॉलिसी सपोर्ट कर रही है यहाँ पर। अब वो ज़मींदार हिंदू है या मुस्लिम अंतर नहीं पड़ता, लेकिन उसे ज़मींदारी का कानून समर्थन दे रहा है, इसकी वजह से उसे तो अंग्रेजी शासन का लाभ मिल रहा है। लेकिन किसान अंतर नहीं पड़ता कि हिंदू है या मुस्लिम, दिहाड़ीदार जो खेतों पे काम कर रहा है, जो लैंडलेस लेबरर है, अंतर नहीं पड़ता कि वो हिंदू है कि मुस्लिम, वो इस कॉलोनियल नीति में सफ़र ही वो कर रहा है।
तो बशर्ते कि वो कौन से धर्म से है, वो उस आर्थिक नीति के तहत एक्सप्लॉइट हो रहा है। बशर्ते कि जमींदार किस धर्म से है, वो उस आर्थिक निधि का लाभ उठा करके लाभान्वित हो रहा है। लेकिन हम ये कह रहे हैं कि जमींदार और किसान का इंटरेस्ट सेम हो जाएगा अगर वो एक धर्म से बिलोंग कर जाएँगे। ये कन्फ्लिक्टिंग एस्पेक्ट है, लेकिन ऐसा कम्युनलिस्ट कहते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगला इंटरेस्ट डिफरेंट। कम्युनलिस्ट ये कहते हैं कि एक रिलीजन से बिलोंग करने वाले मेंबर के इंटरेस्ट दूसरे रिलीजन से बिलोंग करने वाले मेंबर्स के इंटरेस्ट से डिफरेंट होते हैं। कि आपके इंटरेस्ट, अब मतलब ये है, यहाँ पर भी एक चीज़ ध्यान से सुनिए कि मान लीजिए कि आपके सामने आप एक, एक खेत में गए, आपके सामने उस खेत में दस दिहाड़ीदार काम कर रहे थे, एग्रीकल्चरल लेबर काम कर रहे थे। मैं ये कहता हूँ कि मान लीजिए उसमें से पाँच हिंदू हैं और पाँच मुस्लिम हैं, लेकिन अब एक कम्युनिस्ट कम्युनलिस्ट इसे किस नज़र से देख रहा है? मैं इसे इस नज़र से देख रहा हूँ कि पाँच हिंदू पाँच मुस्लिम हैं और दस, दसों के दस इस समय एक एग्रीकल्चरल लेबरर के तौर पर काम कर रहे हैं, तो उनके इंटरेस्ट डिफरेंट नहीं होंगे। उनके इंटरेस्ट यही होंगे कि उन्हें वेजेस प्रॉपर मिले, उन्हें वर्किंग डेज प्रॉपर हों और उनकी वर्किंग कंडीशंस प्रॉपर हों, दिहाड़ियाँ ना दबाई जाएं और उन्हें उस प्रोड्यूस में से कुछ हिस्सा मिले, उनकी लाइफ सिक्योर हो। ऐसे में मैं उनके इंटरेस्ट इस तरह से देख रहा हूँ एक इकोनॉमिक ग्रुप के तौर पर। इकोनॉमिक ग्रुप क्या है कि वो एक लेबर क्लास के तौर पर काम कर रहे हैं, तो उनके इंटरेस्ट तो सेम हुए। लेकिन एक कम्युनलिस्ट ये देख रहा है कि नहीं, क्योंकि आप चाहे दिहाड़ीदार हैं, एग्रीकल्चर लेबर हैं, बट आप मुस्लिम हैं और क्योंकि आप हिंदू हैं, आपके इंटरेस्ट भी डिफरेंट हैं। ये एक कम्युनलिस्ट का नज़रिया होता है। एक तरफ इंटरेस्ट सेम की कहानी बताई, एक तरफ इंटरेस्ट, एक इंटरेस्ट सेम बता करके जमींदार को और दिहाड़ीदार को एक ही ग्रुप में डाल दिया, इंटरेस्ट डिफरेंट डिफरेंट बता के दिहाड़ीदारों में से दो ग्रुप अलग कर दिए। समझ आ रही है कैसे? देखिए जोड़ने और बांटने का काम कैसे चलता है, ये कम्युनलिस्ट मानता है। अगला है इंटरेस्ट एंटागोनिस्ट एंड कन्फ्लिक्ट। यही नहीं रुकता है कम्युनलिस्ट, उसकी दीवानगी इस आलम को प्राप्त कर जाती है कि वो ये कहता है कि इंटरेस्ट तुम्हारे डिफरेंट नहीं है। वो उन एग्रीकल्चर लेबरर को समझा रहा, पांच को मुस्लिम नेता गया तो उसने मुस्लिम इधर आओ, हिंदू नेता को उसने इधर आ, कहता हाँ, कहते तुम्हारे इंटरेस्ट उससे डिफरेंट है। वो कहते ठीक है डिफरेंट है ना, हम काम तो कर ले जाके खेतों में। कहते चुप, इंटरेस्ट तेरे डिफरेंट ही नहीं है, तुम्हारे इंटरेस्ट एक दूसरे के विरोधाभासी हैं, एंटागोनिस्ट हैं और कन्फ्लिक्टिंग भी हैं। मतलब अगर वो उस खेत में काम कर रहा है तेरे लिए वो नुकसानदायक है, उसे हटा। हाँ हटे, वो हटेगा तो तेरे इंटरेस्ट सर्व होंगे, या फिर तू हट तो उसके इंटरेस्ट सर्व होंगे। मतलब तुम एक साथ काम कर भी नहीं सकते हो विद डिफरेंट इंटरेस्ट, क्योंकि तुम्हारे जो इंटरेस्ट है ना वो कन्फ्लिक्टिंग है, वो एंटागोनिस्ट हैं। अगर एक को उस थाली से भोजन मिल गया तो दूसरा वांछित रहना है, और दूसरे को मिल गया तो तुम वांछित हो तो तरीका यह है कि तुम हथियार लो।
तुमको आगे बढ़ने के लिए उसको दबाना है, हटाना है, पछाड़ना है। तो यहाँ से शुरुआत होती है दंगों की। ये तीन एलिमेंट कम्युनलिस्ट ऑलवेज मान करके चलता है, जबकि यहाँ पर वो बहुत सारी गलतियाँ करके चलता है। वो अभी आपको समझ आ जाएगा, जबकि मैंने अभी साथ साथ सारा एनालिसिस आपको दिया कि यह रियलिटी नहीं है। जब आप कम्युनलिज्म की बात करते हैं, बहुत बार ऐसा माना जाता है कि कम्युनलिज्म पीछे से ही then है। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि Hindu Muslim pre independence Hindu Muslim conflict रहते थे, लेकिन अगर आप अच्छे से अध्ययन करें तो आपको ये पता लगता है कि कम्युनलिज्म मिडेवल पीरियड के दौरान आपको हिंदू मुस्लिम कन्फ्लिक्ट तो नजर आते हैं। देखिए कन्फ्लिक्ट तो घरों में होते हैं, दो भाइयों में कन्फ्लिक्ट होते हैं, भाई बहन में कन्फ्लिक्ट होते हैं खिलौने को लेकर के, फिर एक मोहल्ले में कई तरह के कन्फ्लिक्ट होते हैं, भाई आपकी गाड़ी यहाँ लगी है, नहीं लगी, मेरी गाड़ी लगेगी, वो कन्फ्लिक्ट हैं। और एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी में आज की डेट में कन्फ्लिक्ट नहीं है। एक अपोजिशन पार्टी के कई कन्फ्लिक्ट हैं रूलिंग पार्टी से, पत्रकारों के कई तरह के कन्फ्लिक्ट है सरकारों से, से सरकारों के कई तरह के कन्फ्लिक्ट हैं उनसे जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो कन्फ्लिक्ट तो एक लोकतंत्र में होने ही है, राजतंत्र में भी कन्फ्लिक्ट होते हैं, लेकिन मुद्दे की बात यह है कि आप उस कन्फ्लिक्ट को किस रूप तक ले जाना चाहते हैं, वो कन्फ्लिक्ट का आधार क्या बताना चाहते हैं। देखिए मान लीजिए कि कन्फ्लिक्ट आपका इस बात को लेकर के है कि भाई यहाँ पर गाड़ी मुझे लगानी थी, ऐसे में अगर आपको गाड़ी लगाने की स्पेस कहीं और मिल जाए या वो जगह ही आपको उपलब्ध हो जाए तो आपका कन्फ्लिक्ट खत्म हो जाएगा, आप दोनों में फिर कोई बैर नहीं रहा। लेकिन अगर ये कम्युनलिज्म है तो अब चाहे उसने आपको गाड़ी लगाने की जगह दे दी या आपको कहीं और जगह प्राप्त हो गई, वो भाड़ में जाए, आप एक दोनों दू, एक दूसरे के दुश्मन हो, ये तय है। क्यों? क्योंकि आपका परमानेंट ही एक कन्फ्लिक्ट है। क्यों? क्योंकि आप कम्युनलिज्म के थॉट से चल रहे हैं ना भैया, आप विक्टिम हो गए हैं कम्युनलिज्म के। तो वो ये कहते हैं, इतिहासकार ये कहते हैं कि मिडेवल सोसाइटी में ऐसा नहीं था, कन्फ्लिक्ट तो थे हिंदू मुस्लिम समाज में रिसोर्सेज को लेकर के, अपॉर्चुनिटीज़ को लेकर के कन्फ्लिक्ट्स तो थे, लेकिन वो कभी भी उस लेवल पर कम्युनलिज्म का रूप नहीं ले पाए। कम्युनलिज्म जो नज़र आया है वो mainly advent of the European के साथ है, तो ये एक मॉडर्न then है, वो ऐसा मान करके चलते हैं। ऐसे में कम्युनलिज्म को हम सब जब समझते हैं तो बहुत बड़ी गलती कर देते हैं, हम इसके कंपोनेंट को आइडेंटिफाई नहीं करते। हम ऑलवेज इन सब वर्ड्स को सेम लेकर के चलते हैं। कौन से वर्ड्स हैं? Communal ideology, communal tension, communal violence, communal politics, communal feelings. आप अक्सर ये बातें सुनेंगे, बहुत कम्युनल टेंशन्स हैं, बहुत कम्युनल फीलिंग्स हैं, बहुत सारी कम्युनल आइडियोलॉजीज हैं, बहुत बड़े लेवल पे कम्युनल वायलेंस है, बहुत बड़े लेवल पे कम्युनल पॉलिटिक्स हो रही है। ना, ये सभी भिन्न कंपोनेंट है। कम्युनलिज्म एक स्ट्रक्चर है, उस स्ट्रक्चर में ये सारे अलग अलग कंपोनेंट है। जैसे आपकी बॉडी में अलग अलग ऑर्गन है ना, आप जैसे लिवर को हार्ट नहीं कह सकते हो, जैसे हार्ट को किडनी नहीं कह सकते हो, किडनी को स्प्लीन नहीं कह सकते हो। बॉडी आपकी एक स्ट्रक्चर है पूरा, उसमें ये सभी कंपोनेंट है। आप इसका ट्रीटमेंट ही नहीं कर सकते अगर आपने एक एक कंपोनेंट को नहीं समझा।
इन सारे कंपोनेंट को जोड़ करके रखता है आपका पूरा का पूरा वैस्कुलर सिस्टम, जिसके तहत नलियाँ सारी जोड़ के रखती हैं आपके ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम। ऐसे में कम्युनलिज्म एक कम्युनलिज्म एक स्ट्रक्चर है प्रॉपर। अब उसमें मैं आपको एक उदाहरण बताता हूँ, जैसे ध्यान से समझो। मैं कम्युनल टेंशन और कम्युनल पॉलिटिक्स का अंतर बताता हूँ आपको। देखिए, जो कम्युनल टेंशन होती है ये बहुत ही टेम्परेरी कैरेक्टर की होती है। पहले तो इसका कैरेक्टर क्या होता है? टेम्परेरी। ये एक्सप्रेस किस फॉर्म में होती है? ये एक्सप्रेस होती है in the form of communal violences. और ये वायलेंसेस भी बड़ी स्पर्टिंग होती है। स्पर्ट मतलब कि एंटर कर गई एकदम से किसी चीज़ में, एकदम से राइज होती हैं, बहुत एकदम से सर्च करती हैं, खत्म हो जाती हैं। ये क्या होता है? टेम्परेरी। आप देखेंगे कई तरह की कम्युनल टेंशन्स क्रिएट होती रहती है दिल्ली में, कई तरह की कम्युनल टेंशन्स क्रिएट होती रहती हैं। अभी उत्तर प्रदेश में और मुजफ्फरनगर के दंगे आपने सुने होंगे। कम्युनल टेंशन्स जो रहती हैं ये एक तो टेम्परेरी होती हैं, शॉर्ट टर्म्स होती हैं, ये स्पर्टिंग होती हैं और ये एकदम से सर्च करती हैं। और इसका एक्सप्रेस होने का तरीका है कि इसमें कम्युनल वायलेंस होता है। लेकिन इसमें मेजोरली कनेक्ट हमेशा इन्वॉल्व कौन रहेगा? The low classes, low classes of the society. So you need to understand the communal tension first. But contrary to that, communal politics is totally different. What do you mean by the communal politics? Communal politics temporary नहीं होती, it is a permanent and continuous process. ये परमानेंट होती है, ये कंटिन्यूअस होती है। अगला इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट इसका, ये बड़े लेवल पर जमींदार, एरिस्टोक्रेट, रिच पीपल और the educated elitist middle classes के कंट्रीब्यूशन से चलती है, क्योंकि उन्हें पावर चाहिए, उन्हें सत्ता चाहिए। अब समझिए, जो बड़े-बड़े आका है ना देश में, पूरे विश्व भर में, उन्हें सत्ता चाहिए, सत्ता पे बने रहना है, the position. ऐसे में position must be permanent, their position, their legacy, their privileges must be continuous. So for that they are doing perennial politics in the name of religion. That's it, that is communal politics. It is continuous, but it is related with the high class. But for that, to realize that politics, to realize that and that agenda, what they are doing, they are creating communal tensions. They are mobilizing the masses, the low class people, because they are illiterate, they are unemployed, they are fully deprived of the resources, so they are utilizing them. That's why थोड़े थोड़े इंटरवल पे इवेंट्स होते हैं जो बड़े स्पर्टिंग से होते हैं, बड़े सर्जिंग से होते हैं, और उसमें मरता कौन है? गरीब मरता है, पिछड़ा मरता है बेचारा। तो वो टेम्परेरी है, पॉलिटिक्स परमानेंट है। वो लो क्लास कंट्रीब्यूशन या हाई क्लास कंट्रीब्यूशन, इन कंपोनेंट को नहीं समझेंगे तो कैसे बात बनेगी? That is very important. अब ऐसे में इसके दो आयाम और बनते हैं, weapon and value. Communalism weapon की तरह भी यूज होता है और वैल्यू की तरह भी यूज होता है। इसको ध्यान से समझिए, दो वर्ड बड़े सिनोनिम से यूज कर लिए जाते हैं किताबों में, लेकिन ये आपको समझ आना जरूरी है।
देखिए, कम्युनलिज्म को वेपन की तरह वो यूज़ करेगा जिसको एक पॉलिटिकल गेन अचीव करना है, जिसको अपने वेस्टेड इंटरेस्ट सर्व कराने हैं। वो ऑलवेज कम्युनलिज्म को यूज़ करेगा एज अ वेपन। वो पॉलिटिकल गेन चाहता है, कोई ना कोई पोजीशन चाहता है, वो अपने किसी वेस्टेड इंटरेस्ट को सर्व कराना चाहता है, अपने लिए कोई बेटर प्रिविलेज चाहता है, तो वो तो इसे यूज़ करेगा एज अ वेपन। लेकिन कम्युनलिज्म साइमल्टेनियसली वैल्यू भी है। ये वैल्यू किन के लिए है? ये वैल्यू उन लोगों के लिए है जो लोग outlook wise they are very religious. You will feel outlook wise ये आपको पूरे धार्मिक नजर आएंगे और ये होते भी हैं, बहुत धार्मिक होते हैं, लेकिन ये वो नहीं है जो कम्युनलिज्म को अपने वेस्टेड इंटरेस्ट, कम्युनलिज्म को पॉलिटिकल गेन और कम्युनलिज्म को प्रिविलेज के लिए इस्तेमाल करते हैं। नहीं नहीं, ये वो लोग हैं जो कम्युनल आइडियोलॉजी को सब्सक्राइब कर जाते हैं। सब्सक्राइब करना एक अलग बात है, मतलब ये एक्सेप्ट कर लेते हैं कम्युनलिज्म को कि हाँ ये सही है कि हम हिंदुओं को का विरोध है मुस्लिमों से, हम मुस्लिमों का विरोध है हिंदुओं से, हिंदुओं के रहते मुसलमानों का कभी विकास नहीं हो सकता, मुसलमानों का रहते हिंदुओं से कभी हिंदुओं का कभी विकास नहीं हो सकता। ये religiously they are pious, their out their outlook is religious, but at the core they are somewhere accepting the communalism as an ideology. That's why they are victim, they are victim of communalism, और they are being exploited by the section of the people those who are using communalism as a weapon. तो जो लोग कम्युनलिज्म का एज अ वेपन यूज करते हैं वो ऑल द टाइम किन्हें एक्सप्लॉइट करते हैं? जो कम्युनलिज्म के विक्टिम हो रखे हैं, वो उनकी सेंटीमेंट को एन्चेंट कर देते हैं हर बार, उनसे बयानबाजियां करा के समाज उनके पीछे लगा के आगे मोबिलाइज कर, और इनको पता भी नहीं है कि ये कम्युनलिज्म के विक्टिम हो रखे हैं, जबकि ये, ये कह रहे हैं कि धर्म की रक्षा की खातिर इसकी मजबूती, इसी से एक सेगमेंट क्रिएट हो जाता है फंडामेंटलिस्ट, और फिर आगे जाकर आपको नजर आता है आतंकवाद। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इस तरह से ये दो, एक वेपन के तौर पर यूज़ कर रहा है, एक वैल्यू के तौर पर यूज़ कर रहा है, एक विक्टिम है, एक एक्सप्लॉइटर है, ये दो सेगमेंट के तौर पर। ये सारी चीज़ों के ऊपर डिटेल में डिस्कशन के बी कृष्णा ने की प्रॉब्लम ऑफ माइनॉरिटीज़ में 1939 पे। इन्होंने इन हर पक्ष को समझने के, जानने के प्रयास किए। तो आपको कम्युनलिज्म के तहत ये चीज़ें समझ आई कि कम्युनलिस्ट क्या मान करके चलता है, कैसे वो इंटरेस्ट के बेसिस पे गेम खेलता है, कैसे हमने देखा कंपोनेंट के लेवल पर अलग-अलग कंपोनेंट है जिसे हम समझ नहीं पा रहे। तो डिड्यूस क्या हुआ कि कम्युनलिज्म एक स्ट्रक्चर है, उसके अंदर अलग-अलग कंपोनेंट हैं। कंपोनेंट्स कौन से हैं? Communal tension, communal violence, communal politics, communal feeling, weapon and values. इन सारे कंपोनेंट्स को एक थ्रेड ने जोड़ा है। थ्रेड कौन सा है? कम्युनल आइडियोलॉजी, कम्युनल आइडियोलॉजी, और यही थ्रेड है जिसने उस स्ट्रक्चर को जिन-, बनाए रखा है। इस तरह से कम्युनलिज्म अपने सभी कंपोनेंट्स के साथ मिलकर के काम करता है। आगे के नोट्स तैयार कर लेता हूँ, फिर आगे बढ़ते हैं। कम्युनलिज्म को बेटर वे में समझने के लिए हमें कुछ चीज़ों को समझना पड़ेगा। देखिए, कम्युनलिज्म की जो धारणा है ये बड़े स्तर पर बहुत सारे भ्रम, मिथ पर आधारित होती है।
तो जब आपको यह समझना है कि कम्युनलिज्म क्या है तो आपको यह समझना पड़ेगा कि कौन कौन सी चीज़ें हैं जो एटलीस्ट कम्युनलिज्म नहीं है। समझ रहे हैं बारे? देखिए, जब आपको कोई ये कहता है कि मैंने यह कार्य किया, तो आपको ये समझना ज़रूरी है ना कि ये सत्य है या भ्रम फैलाया जा रहा है। तो आपको यह समझना ज़रूरी है कि ये एटलीस्ट इसने क्या नहीं किया। तो जब आपको ये पता लग जाएगा कि इसने ये कार्य नहीं किया, तो अल्टीमेटली उसका यह कथन कि मैंने यह कार्य किया, यह भ्रम हो जाएगा ना, ये मिथ हो जाएगा ना। तो कम्युनलिज्म को लेकर के बहुत सारे मिथ हैं। इसका एक तरीका ये है कि आप ये समझ लें कि कम्युनलिज्म एटलीस्ट क्या नहीं है या कम्युनलिज्म एटलीस्ट किस तरह से नहीं आता, तो आपको अपने आप उसके मिथ आइडेंटिफाई हो जाएंगे और उसके लिए कई प्रयास किए गए हैं। उसके लिए मैं आपको कुछ चीज़ें समझाता हूँ। कम्युनलिज्म के बारे में एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि not merely religions entry into the politics. अब क्या होता है कि एक मिथ हमेशा ये फैलाया जाता है कि कम्युनलिज्म वहाँ है, कम्युनलिज्म का अर्थ यह है कि धर्म राजनीति में जब दखल करता है। समझ आई? तड़का लगाया अभी अभी, ये उसकी आवाज़ थी, चलने दीजिए, कोई बात नहीं, ये खाना खाएंगे तो लेक्चर देंगे ना भाई। और लॉकआउट में ये तो बड़ी चीज़ है कि सरकार के द्वारा, समाज के द्वारा खान पान की वस्तुएं मुहैया कराई गई तभी तड़के लग रहे हैं, तो ये भी ईश्वर का धन्यवाद ही है। चलिए, thank you so much. तो कम्युनलिज्म में ये एक इंपॉर्टेंट थॉट है कि धर्म की राजनीति में जब एंट्री हो जाती है तब वह कम्युनलिज्म हो जाता है। अगला इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये है कि राजनीतिक पर्पस सॉर्ट आउट करने के लिए, अपनी पॉलिटिक्स को डिफाइन करने के लिए आप धर्म का सहारा लेते हैं। पॉलिटिक्स में रिलीजन की एंट्री हो जाना, या आप अपनी पॉलिटिक्स को डिफाइन करने के लिए रिलीजन को रिजॉर्ट करते हैं, रिलीजन की ओर जाते हैं, तो यह कम्युनलिज्म है। यह सत्य नहीं है पूर्णतः। क्यों? क्योंकि ट्वेंटियथ सेंचुरी की अगर मैं बात करूं, 1900 ऑनवर्ड, दो कद्दावर भारत के ऐसे नेता हुए हैं जिनमें महात्मा गांधी यानी कि मोहनदास करमचंद गांधी और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। इन्होंने बड़े स्तर पर धर्म का आसरा लिया, धर्म पर आश्रित रहे अपनी पॉलिटिकल डिस्कोर्स के लिए, अपनी राजनीति को डिफाइन करने के लिए। इसमें कोई राय नहीं, कोई दो कोई दो राय नहीं है, कोई शक नहीं है इसमें। जैसे सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट मैं महात्मा गांधी का ही आपके सामने लेता हूँ। ये क्लियर कट था कि महात्मा गांधी ने मास स्ट्रगल क्रिएट करने के लिए और हिंदू मुस्लिम यूनिटी जो कि उन्हें दिखती थी कि अगर मास स्ट्रगल क्रिएट करना है पूरे देश भर में और अंग्रेजों के प्रयासों को ख़त्म करना है, तो अंग्रेजों की वो जो डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी है जिसके तहत वो बड़े लेवल पर कांग्रेस के एफर्ट्स को मुस्लिम लीग से काउंटर कर जाते हैं और हिंदू समाज के एफर्ट्स को मुस्लिम समाज को काउंटर पॉइज करके ख़त्म कर देते हैं। ऐसे में गांधी का ये मानना था कि हमें बड़े स्तर पर पहले तो हिंदू मुस्लिम एकता बढ़ानी है। ऐसे में उन्होंने मुस्लिम समाज के अली बंधुओं के द्वारा चलाए जा रहे खिलाफत मूवमेंट, यानी कि तुर्की के खलीफा को उनके सम्मान प्राप्त करे अंग्रेज, इसके लिए भारत में अंग्रेजों की खिलाफत प्रोटेस्ट करने को लेकर के जो खिलाफत मूवमेंट चली है, गांधी का ऐसे समर्थन था। समर्थन ही क्या था, गांधी ने इस मूवमेंट को लीड किया। ऐसे में गांधी एक धार्मिक मांग, यानी कि तुर्की का रिलीज, मुस्लिम समाज का रिलीजियस लीडर खलीफा, उसको उसकी गद्दी पर पुनः बैठाया जाए, यह एक धार्मिक मांग है, एक धार्मिक सोच है। ऐसे में इसे वो मास स्ट्रगल के लिए नेशनल एजेंडे पर लेकर के आ रहे हैं, कांग्रेस का समर्थन ले रहे हैं, ये एक बड़ी चीज़ है। तो वो रिलीजन का इस्तेमाल पॉलिटिक्स में कर रहे हैं। लेकिन इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य बहुत सेकुलर है, उद्देश्य बहुत ही सेकुलर है। सेकुलर क्या है? मास स्ट्रगल क्रिएट करना है ना। ऐसे में मुस्लिमों को समर्थन इसलिए तो नहीं किया गांधी ने, और मुस्लिमों को इसलिए इसलिए तो नहीं साथ लेकर के आए कि मुस्लिमों के लिए कोई लाभ लेने हैं। मुस्लिमों का समर्थन इसलिए लिया गया है कि एक कंसोलिडेटेड एफर्ट हम करेंगे। खिलाफत मूवमेंट में जो अनजस्ट एक्टिविटीज़ हुई हैं, सबसे पहले तो तुर्की के खिलाफा के साथ, खिलाफ, खलीफा के साथ जो रॉन्ग किया गया और जो जलियांवाला बाग में रॉन्ग किया गया, ये दो रॉन्ग करेक्ट करें अंग्रेज, नहीं तो तब तक खिलाफत मूवमेंट चलेगी। तो एंड रिजल्ट जो अचीव करना है वो सेकुलर है, और वो है मास स्ट्रगल करना, एक anti colonial, anti government, anti imperialist setup लेकर के आना, लोगों के अंदर पॉलिटिकल अवेकनिंग जागृत करना। तो इस ऐसे में कभी भी स्टॉन्च रिलीजियनिस्ट होते हुए मौलाना अबुल कलाम आज़ाद और गांधी कभी भी स्टॉन्च रिलीजियनिस्ट होते हुए भी कभी भी कम्युनलिस्ट नहीं हुए, उनके सारे एक्ट सेकुलर रहे। तो धर्म का राजनीति में एंटर करना और पॉलिटिक्स को डिफाइन करना रिलीजन के पैरामीटर्स पर, यह किसी तरह से कम्युनलिज्म नहीं है। उस मिथ को आपको समझना ज़रूरी है। ऐसा मिथ हमेशा फैलाया गया है। हाँ, एक आउटकम ज़रूर आया, ये भी मैं आपको बता दूँ, ना चाहते हुए भी कई चीज़ें हमें बाय प्रोडक्ट मिलती हैं। खलीफा के नाम पर उस मूवमेंट में खिलाफत समर्थन करना गांधी का ना चाहते हुए भी रिलीजन को धर्म में लाया, और इसका फिर लाभ उठाया कम्युनल पार्टीज और कम्युनल ग्रुप्स ने, और फिर उन्होंने उस धर्म के आधार पर लोगों के समर्थन जो जुटाया गांधी ने, उसे उन्होंने बाद में कम्युनल रंग दिया। समझिए इस बात को, ये बाय डिफ़ॉल्ट नहीं होता है, कोई चीज़ बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर नहीं दिखी, आपने उसे चैनलाइज किया एक दिशा में, फिर वो ऐसा हुआ। इसको समझना जरूरी है। अगला है is not religious differences. Communalism religious differences नहीं है। ऐसा कहा जाता है कि रिलीजियस डिफरेंसेस का ही अर्थ है <coughs> कम्युनलिज्म, जबकि यह करेक्ट नहीं है। ये जो खांसी है ये तड़के की वजह से हो रही है, जब वो चढ़ता है तो होती है, कृपया इसे अन्यथा ना लें, प्राणायाम करते हैं, फिट रहते हैं। तो रिलीजियस डिफरेंसेस का अर्थ यहाँ पर क्या है? वो ये कह रहे हैं कि सदियों से, सेंचुरीज से हिंदू और मुस्लिम्स के बीच में कई तरह के सोशल, कई तरह के पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, कल्चरल डिफरेंसेस रहे हैं, लेकिन कहीं पर भी यह प्रमाणित नहीं हुआ कि वह समाज एकजुट होकर के आपस में टॉलरेंस के साथ नहीं रह सकते। आपको कई प्रमाण मिलते हैं मिडेवल इंडियन सोसाइटी के दौरान, जब आपको नज़र आएगा कि हिंदू मुस्लिम एकता का प्रचार मिला, चाहे वो भक्ति सूफी मूवमेंट ही थी, चाहे वो अकबर के द्वारा कई त्यौहार मनाने थे, चाहे वो हिंदू समाज के द्वारा कई मुस्लिम सूफी संतों को, कई जगहों को मान्यता देना और सम्मान देना, इस तरह की कई घटनाएँ हैं। इसमें एक्सेप्शंस तो ऑलवेज रहती हैं, एक्सेप्शंस ऑलवेज रहती हैं। अकबर के द्वारा भी हिंदू राजाओं का मसकर हुआ है, हिंदू राजाओं के द्वारा भी आक्रमण मुस्लिमों पर किए गए हैं, लेकिन ये तो पॉलिटिकल होता है, ये तो पॉलिटिकल एस्पेक्ट है। अब पॉलिटिकल एंड अचीव करने के लिए कोई राजा उस समय किसी जिहाद या धर्म की थ्योरी का इस्तेमाल कर रहा है, वो एक अलग बात है। ओवरऑल समाज के लेवल पर एक टॉलरेंस था, हमें उसे एक्नॉलेज करना पड़ेगा। ऐसे में डिफरेंसेस कभी भी कम्युनलिज्म है ऐसा ज़रूरी नहीं है। हाँ, उन डिफरेंसेस को अगर कोई एक नया चेहरा दे करके धर्म का इस्तेमाल करके कम्युनलिज्म के रूप में ढाल दे, वह एक अलग बात है, लेकिन रिलीजियस डिफरेंसेस होना कम्युनलिज्म है, ये इनकरेक्ट है। अगला है not in inherit in the Indian society. एक क्वेश्चन आ सकता आ सकता है आपको जनरल स्टडीज़ का भी, जितना भी टॉपिक पढ़ा रहा हूँ सारा क्वेश्चन ही तो है, आपसे ये सारी चीज़ें पूछी जाएंगी, लेकिन सीधे सीधे क्वेश्चन आ सकता है कि आरोप ये लगाया जाता है भारत के ऊपर कि ये एक तरह का हैंगओवर है इंडिया के पास्ट का। Communalism is hangover of the Indian past, so it is inherited in the Indian society, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। It is not the hangover of the Indian past, it is not inherited in the Indian society, ऐसा करेक्ट नहीं। अगर ये होता तो आप ध्यान से ऑब्जर्व करके देखिए, बड़े पैमाने पर अकबर के राज्य।